Yes, a very very good afternoon to all of you. So we are live on Unacademy NEET Live Daily बच्चों, और आज हम बात करने वाले हैं experimental physics learn through experiments, जिसमें हम Newton's Cannonball पर चर्चा करेंगे। एपिसोड 2 है बच्चों ये experimental physics का। इसके पहले वाला जो हमने experimental physics में गैलीलियोज लॉ ऑफ इनर्शिया और Newton's लॉज ऑफ इनर्शिया जो थे उनको प्रैक्टिकली फील किया था कि भाई कैसे हम लॉज ऑफ इनर्शिया को समझ सकते हैं, राइट, एंड कैसे हम सेंटर ऑफ मास को प्रैक्टिकली फील कर सकते हैं with the help of so many props and all. अगर आपने अभी तक उस वीडियो को जाकर नहीं देखा है, I would like to request you कि आपको जाकर वो वीडियो जरूर देखना चाहिए। ये जो experimental physics का सीरीज है बच्चों, ये आपको physics की तरफ ड्राइव करेगा, ये आपको सीखने में, ये आपके इंट्यूशन को बढ़ाने में मदद करेगा बच्चों। physics की तरफ आपका इंट्यूशन जो है, physics की तरफ आपका प्यार इससे बढ़ने लगेगा, राइट जी। So experimental physics learn through the experiments, Newton's cannonball पर चर्चा करने वाले हैं। newton ने जब पहली बात इसकी जरूरत क्यों पड़ी बच्चों, तो आप सब लोगों को पता है कि 11th स्टैंडर्ड में हम लोगों ने पढ़ा है, या अभी जो 11th स्टैंडर्ड में बच्चे हैं वो ग्रेविटेशन के चैप्टर में जाकर पढ़ेंगे कि if there are two masses at certain places, जैसे यहां पर अगर मेरे हाथ में दो छोटी-छोटी बॉल्स हैं बच्चों, राइट, एक छोटी बॉल है मेरे पास, एवरीबॉडी, एक ये छोटी बॉल है और एक ये छोटी बॉल है। If the two balls are at certain distance with each other, right, अगर ये मास m1 है, ये मास m2 है और ये किसी पर्टिकुलर सेपरेशन पर रखा हुआ है, तो newton बाबा कहते हैं कि इन दोनों को force ऑफ gravity के चलते एक दूसरे की तरफ अट्रैक्शन फील होगा, राइट, जिसकी वैल्यू आप जानते हैं F G is equals to G M one M two divided by R square. इस लॉ को जब newton ने प्रपोज्ड किया था तो इस लॉ को उन्होंने कहा दिस इज यूनिवर्सल लॉ, मतलब ये कहीं भी च-, तुम चले जाओ, यूनिवर्सल का मतलब है कहीं भी तुम चले जाओ, ये लॉ हमेशा एप्लीकेबल होगा। Whether you are talking about earth and moon system, sun and earth system, sun और बाकी अदर प्लैनेट्स, या फिर एंटायर गैलेक्सी। newton बाबा कहते हैं ये यूनिवर्सल है, हम जहां खड़े हैं वहां तो, क्योंकि जब उन्होंने धरती की बात करी ना, अर्थ की बात करी, जहां हम और आप खड़े हैं, तो उन्होंने कहा कि ये जो अर्थ है, अगर मैं ये जो बॉल है मेरे हाथ में, अगर इसको मैं छोड़ूंगा तो ये नीचे गिर जाएगी। तो सब लोगों ने बात मान ली, क्योंकि प्रैक्टिकली सामने newton ने करके दिखा दिया कि भाई अगर एप्पल टूटेगा तो वो नीचे ही गिरेगा। लेकिन जब उसने इस लॉ को यूनिवर्सल कहा, जब newton सर ने इस लॉ को यूनिवर्सल कहा, तो लोग कहने लगे कैसे यूनिवर्सल हो सकता है, कैसे एप्लीकेबल हो सकता है बाकी टेरेस्टेरियल बॉडीज पर, हमें ये थोड़ा सा समझ नहीं आ रहा। तो newton के जो लॉ थे बच्चों, newton का जो लॉ था, Newton's लॉ ऑफ ग्रेविटेशन, जिसको यूनिवर्सल लॉ ऑफ ग्रेविटेशन कहते हैं, उसके आगे यूनिवर्सल शब्द लगाने के कारण जो डिस्क्रिपेंसीज क्रिएट हुई थी बच्चों, उसको साबित करने के लिए, लोगों के सामने प्रूव करने के लिए newton ने एक थियोरेटिकल एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया था। थियोरेटिकल एक्सपेरिमेंट का मतलब होता है एक्चुअल में हमें एक्सपेरिमेंट करने की जरूरत नहीं है, लेकिन जो हमारे थॉट्स होते हैं, newton के जो थॉट्स थे, उन्होंने लोगों को उन थॉट्स के बल पर, उन थॉट्स के चलते कन्विंस किया कि देखो मैं ऐसा बोल रहा हूं, ऐसा होगा, ऐसा बोल रहा हूं, ऐसा होगा। लोग कन्विंस होते चले गए और वहां पर यूनिवर्सल लॉ जो है प्रूव हो पाया बच्चों, राइट। तो आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं मैं। Hello Amin, hello Ayush, hello Mohit, hello Aryan, hello Priya, hello Sneha, Ayush, Madhavi and everybody, right. तो काफी सारे फ्यूचर डॉक्टर्स हमारे साथ जुड़ चुके हैं, many more yet to come, फटाफट फटाफट आते जा रहे हैं। तो एक चीज मैं आप लोगों को दिखा देना चाहता हूं, उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। मतलब ऐसा नहीं है कि newton की cannonball को एग्जैक्टली हम बना पाए, लेकिन फिर भी मैंने मेरी कोशिश पूरी करी है बच्चों कि आपको मैं यहां पर देखो, एक मेरे हाथ में बास्केटबॉल है और बास्केटबॉल के ऊपर मैंने थोड़ा सा अरेंजमेंट करके, भाई देखो सीधी सी बात है, इंदौर का लड़का, ठीक है, फिर physics को मोहब्बत करने वाला, और उसमें आपका प्यार अगर साथ जुड़ जाए तो जुगाड़ कैसे नहीं हो सकता बच्चों, राइट। तो आज परफेक्ट हमने यहां पर अर्थ क्रिएट करी है, आप देख पा रहे हैं बच्चों, राइट। इस, इस बास्केटबॉल को मैं अर्थ समझूंगा। यहां पर ये जो आप देख रहे हैं बच्चों, ये आपके लिए थोड़ा सा हमने हाइट क्रिएट कर दिया, काइंड ऑफ जो newton ने माउंटेन कहा था ये वो माउंटेन है, और यहां पर ये cannonball है बच्चों। अब हम इसका इस्तेमाल कैसे करने वाले हैं और कैसे हम इसको इंप्लीमेंट करेंगे, बहुत सारे किलर विजुअलाइजेशंस के साथ हम एक के एक से एक से बढ़कर एक चर्चाएं करने वाले हैं। बस आप अपने सारे दोस्तों के साथ शेयर करते रहना, लाइक्स का बटन दबाते रहना बच्चों। आगे बढ़ते हैं, right. So this side Mahendra Singh BTech gold medalist, आप सभी लोग जानते ही हैं। अभी तक मैंने आप लोगों को भूमिका बनाकर बताया कि हम न्यूटन्स के इस लॉ में, newton के cannonball के एक्सपेरिमेंट में हम क्या करने वाले हैं बच्चों, राइट। ये अमेजिंग सी हमारी टीम है और अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस तरह के अमेजिंग वीडियोस के लिए आप सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। चलिए बिना ज्यादा वक्त लिए हम बात करते हैं Newton's cannonball थ्योरी का जरूरत क्यों पड़ा या क्या है Newton's cannonball थ्योरी। ये एक थियोरेटिकल एक्सपेरिमेंट है proposed by Newton to support his universal law of gravitation. जैसा कि मैंने आपको बताया कि उसने अपने लॉ को कहा कि ये यूनिवर्सल लॉ है, और इस लॉ के यूनिवर्सल कह देने के कारण newton को लोगों को समझाना पड़ा कि अर्थ पर जो लॉ मैं एप्लीकेबल बता रहा हूं वो हर जगह एप्लीकेबल है और वो कैसे है, तो उसी को समझाने के लिए, लोगों को बताने के लिए newton ने इस थ्योरी को प्रपोज्ड किया था। बहुत सारे थॉट्स थे newton के दिमाग में और उन्होंने इसको प्रूव किया था बच्चों, यही वो थ्योरी है, राइट। चलिए अब यहां से आगे बढ़ते हैं। तो देखो सबसे पहले कहां से कहानी शुरुआत होती है बच्चों, तो जैसे newton बाबा ऐसे कहते हैं कि गार्डन में बैठे थे और उनके सर के ऊपर एप्पल गिरा। सो newton ने सोचा कि क्यों गिरा होगा नीचे, ये नीचे क्यों गिरा, ऊपर क्यों नहीं गया। तो फिर newton ने सोचा कि यार ये नीचे गिरा, इसका मतलब someone is there to pull this mass in the downward direction, इसको नीचे खींचने वाला कोई ना कोई अवेलेबल है। तो newton ने यहां पर न्यूटन्स का लॉ ऑफ ग्रेविटेशन दिया और जिसका फॉर्मूला आप लोगों को पता है बच्चों, F G is equals to G, क्या लिखते हैं आप, M one M two divided by R square. ये बहुत अच्छी बात थी, राइट, ये हमको पता चली। If two masses M one and M two are separated at certain difference like this बच्चों, सर्टेन सेपरेशन आर, तो ये force यहां पर इस तरह से एप्लीकेबल होता है, राइट। अच्छी बात थी। इतनी बात में दुनिया को कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि उन्होंने कहा हाँ ठीक है, तुम सही तो कह रहे हो कि भाई अगर ये बॉल मेरे हाथ में और अगर इस बॉल को मैं छोड़ूंगा तो ये नीचे गिरेगी, पक्की बात है। newton ने सबको सामने करके भी दिखाया, देखो ये बॉल मैंने छोड़ा, ये नीचे गिरा। मान गए यार लोग, मान गए। मानना ही था क्योंकि उनके घर में भी तो यही हो रहा था। उनके हाथ में से अगर कोई ऑब्जेक्ट गिरता वो नीचे गिर रहा था, उनके हाथ में फोन था नीचे गिर रहा, नीचे गिर गया, हाथ में पेन थी छूट गई, नीचे गिर गया। तो उनको ये यकीन हो गया कि हाँ बात newton की सही है, लेकिन अर्थ का जो पुल था बच्चों, ये छोटी सी बॉल जब नीचे गिर रही है तो ये अर्थ को भी तो पुल कर रही है। ये सिस्टम पर लगने वाला force है, इंडिविजुअल बॉडी का नहीं है बच्चों, है ना। जितने force से अर्थ इस छोटी सी बॉल को पुल करेगा उतने ही force से ये छोटी सी बॉल अर्थ को पुल करेगा। तो जब ये बताया ना newton ने, तो लोगों का दिमाग फिर चकराने लगा। तो फिर उसमें कुछ लोग समझदार भी थे, पढ़े लिखे भी थे, जिनको अकल थी और जिनको सोचने की आजादी थी बच्चों, और जिन्होंने सोचकर newton के सामने एक सवाल रख दिया, द बिगेस्ट डाउट बच्चों of that time, and that is what, if the planet, if the apple falls, why doesn't the moon fall? अगर आप यहां पर देख रहे हो कि ये जो है, है ना, अगर ये नीचे गिरा बॉल मान लीजिए, तो फिर यहां पर जो मून है वो अर्थ की तरफ क्यों नहीं आ रहा है? What is the reason behind that? जब newton के सामने ये कहानी आई तो फिर लोगों ने कहा कि हम आपके लॉ को यूनिवर्सल नहीं कहेंगे क्योंकि मून अर्थ पर आके नहीं टकरा रहा है। newton ने कहा मैं समझाता हूं। थ्योरेटिकली newton ने कहा हर वो चीज जो फ्री फॉल मोशन कर रही हो need not be necessary that कि वो अर्थ के सरफेस के साथ टकराए। क्या कहा?
हर वो चीज, हर वो चीज जो नीचे गिर रही है वो जमीन से जाके टकराए, ये जरूरी नहीं है। लोगों ने कहा भाई कैसा पागल हो रखा है क्या, अगर कोई चीज ऊपर से नीचे गिरेगी तो जमीन से तो टकराएगी, तो फिर ऐसा कैसे संभव है कि कोई चीज अगर मूव करे और वो जमीन से ना टकराए, अर्थ के साथ कोलिजन ना करे। newton ने कहा ऐसे नहीं मानेंगे लोग, मनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, मनाने के लिए हमें करना पड़ेगा Newton's लॉज ऑफ एक्सपेरिमेंट। लोगों ने कहा कि जहां तक हम जानते और समझते हैं अर्थ स्टेशनरी है and moon is revolving around the earth. बच्चों ऐसा बहुत सारी थ्योरी प्रपोज्ड हुई, बहुत सारी चीजें यहां पर हुई। चलो इसी को प्रूव करते हैं कि ये ऐसे क्यों घूम रहा है। newton को एक थ्योरी पता थी, newton का जो फर्स्ट लॉ था, राइट, newton का जो फर्स्ट लॉ था बच्चों, the first thought of Newton is what, कि अगर मैं एक कैनन को अर्थ के सरफेस पर, बड़े से माउंटेन पर, ये थ्योरेटिकल स्टेटमेंट है बच्चों, ऐसा प्रैक्टिकली करके नहीं देखा गया। सो newton बाबा ने सोचा कि अगर मेरे पास ये अर्थ है और अगर ये माउंटेन है और इसके ऊपर मैं बॉल रखूं और इस बॉल को अगर मैं हिट करूंगा बच्चों तो it should travel, it should travel कैसी बच्चों, तो मैं यहां पर देखो करके बता देता हूं, ठीक है मैं करके बताता हूं। अगर मैं यहां पर इसको हिट करूंगा it should travel in a straight line, right, because no other force is acting. Newton का फर्स्ट लॉ याद करो, if any body is in motion it remains in motion, ठीक है, जब तक कि आप कोई उस पर एक्सटर्नल force नहीं लगाते। तो newton ने सोचा कोई force नहीं लग रहा है, अगर मैं इसको ऐसे हिट करता हूं, राइट, तो it should move in a straight line. लेकिन वो स्ट्रेट लाइन में मूव करने की बजाय वो क्या कर रही है, वो गिरती है, स्ट्रेट लाइन में मूव नहीं किया। यहीं से newton के दिमाग में ये cannonball का आइडिया आता है बच्चों। क्या cannonball का आइडिया है, इसके आगे क्या सोचा, स्ट्रेट लाइन में नहीं जाएगा तो फिर कैसे जाएगा। देखो मैंने यहां पर आज आपके लिए किलर विजुअलाइजेशन करके बताया। अगर मैंने यहां पर राइट थोड़ी सी हाइट से, लेट अस सपोज that आप इसको अर्थ सरफेस कंसिडर करो बच्चों, राइट, ये आपका अर्थ सरफेस हो गया और मैंने यहां से पहले वाले किलर विजुअलाइजेशन में थोड़ी सी स्पीड दी, बॉल जो रेड कलर की है वो वहीं की वहीं गिर गई। दूसरे वाले में force थोड़ा सा बढ़ा दिया, थोड़ा सा force बढ़ाया तो बॉल क्या करी बच्चों, थोड़ी आगे जाके गिरी। लेकिन force और बढ़ा दूंगा, force अगर और ज्यादा बढ़ा दूंगा तो फिर ये बॉल क्या करेगी, और ज्यादा आगे जाकर गिरेगी, राइट एवरीबॉडी। newton ने जब अर्थ पर यह करके देखा तो फिर उन्होंने सोचा कि ये जैसे कि मैंने यहां पर अपनी सेंटर टेबल पर रखकर, सेंटर टेबल के ऊपर बॉल को रखकर मैंने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म किया बच्चों, अगर उसी तरह से ये सेंटर टेबल अर्थ हो जाता है ना, अगर ये सेंटर टेबल पूरा अर्थ होता जिसके आसपास और कोई है नहीं अभी, तो फिर अगर मैं वहां से फेंकता तो जैसे जैसे मैं स्पीड बढ़ाते जाऊंगा क्या होगा? What will happen if I keeps on increasing the force applied over the cannonball? तो ये cannonball का मोशन कैसा होगा, ये newton बाबा ने सोचा।
और इसी सोच को Newton's की cannonball की थ्योरी हम कह रहे हैं बच्चों, जिसका एक्सपेरिमेंट हम आज आपके सामने यहां पर प्रपोज कर रहे हैं। सो देखो जरा यहां पर, every cannonball fired with fall to earth due to gravity. जो भी आप देखो cannonball को यहां पर फायर किया गया है, ध्यान से देखो, यहां से फायर किया, ज्यादा स्पीड से फायर किया यहां आके गिरी, कम स्पीड से फायर किया सीधे यहीं गिर जाएगी। देखो जोर से फायर करोगे यहां आके गिर रही है, धीरे से फायर करोगे कम force से वो यहीं गिर जाएगी। ओके, अच्छी बात थी। इसका मतलब यह है, इसका मतलब यह है कि अगर मैं इसको cannonball कंसिडर करूं, ये मेरी cannonball है, ये मेरा अर्थ है, राइट। ध्यान से देखिएगा, अब मैं थोड़ा सा force लगाऊंगा, थोड़ा force लगाऊंगा तो ये यहीं गिर जाएगी। विथ अ स्मॉल force, छोटी सी वेलोसिटी के साथ अगर आप देखोगे, this ball will fall like this. थोड़ी वेलोसिटी बढ़ाऊंगा ये बॉल यहां आएगी बच्चों, राइट। थोड़ी वेलोसिटी बढ़ाऊंगा ये बॉल यहां से यहां आ जाएगी। If I keeps on increasing the velocity बच्चों, फर्दर अगर मैं वेलोसिटी को बढ़ाते ही जाऊंगा, ठीक है, बढ़ाते ही जाऊंगा, बढ़ाते ही जाऊंगा, इसको देखिएगा जरा, राइट। अगर फर्दर स्पीड इंक्रीज करेगा यहां से, भाई इतना तो पता ही है ना सर, आपके सामने देखो किलो विजुअलाइजेशन चल रहा है। newton ने अर्थ के ऊपर बैठकर एक्सपेरिमेंट किया, मतलब अपने घर पर जैसा मैंने सेंटर टेबल पर आपको करके दिखाया वैसा बच्चों एक्चुअल में बहुत हाइट पर, मतलब आप लेकर चलो लगभग लगभग जैसे माउंट एवरेस्ट ले लो, माउंट एवरेस्ट के ऊपर ले जाकर रख दो तुम इस कैनन के, ये जो यहां पर cannonball है, राइट, तो जो फायरिंग सिस्टम है अगर आप उतनी हाइट पर ले जाकर रखोगे तो एक्चुअल में करके नहीं देखा गया, बट प्रैक्टिकली ये बता दिया बच्चों कि अगर आप जमीन पर, मैंने जैसे आपके बॉल के साथ करके दिखाया कि अगर मैं धीरे मार रहा हूं तो बॉल एकदम सेंटर टेबल के पास गिर गई, थोड़ा जोर से मारा थोड़ी आगे गई, और जोर से मारा और आगे गई। उसी तरह से आप यहां पर देखो ना, अगर आप धीरे से, मैं एक्सपेरिमेंट करके दिखा देता हूं, राइट, अगर आपने धीरे से मारा टकराएगी ये बॉल, एक्सपेरिमेंटल वे में देख रहे हैं बच्चों, ध्यान से देखिएगा, क्या नाम दिया है मैंने एवरीबॉडी, मैंने नाम दिया है इस पर्टिकुलर क्लास को experimental physics बच्चों, लर्न थ्रू एक्सपेरिमेंट। तो देखिएगा जरा यहां पर मैंने इसको छोटा सा धक्का दिया, देखो ये यहां गिरी है ना, लेकिन सेम बॉल को, सेम बॉल को बच्चों अगर आपने जोर से मारा वो थोड़ी आगे गिरेगी, और इस सेम बॉल को आप और जोर से मारो, आप और जोर से मारोगे तो ये बॉल यहां गिरेगी, फिर अगर आप और जोर से मारोगे ये बॉल और आगे गिरेगी, फिर अगर आप और जोर से मारोगे ये बॉल कहीं यहां पर। If you keeps on increasing the speed, it will go further and further, further and further, further and further, further and further away. और उतनी ही दूर जाकर वो अर्थ के साथ टकराएगी बच्चों, कोलिजन करेगी, and it will take more time also.
अब ये तो आपको मजेदार तरीके से पता चला कि भाई क्या हो रहा है, ठीक है। तो यहां पर क्या एक दिमाग में सवाल आया कि अगर और ज्यादा स्पीड बढ़ाऊंगा, भाई बढ़ा रहा हूं तो कोलिजन हो रहा है और डिस्टेंस जो है बढ़ती चली जा रही है, ये समझ में आया। लेकिन अगर मैं फर्दर स्पीड को इंक्रीज कर दूं तो क्या होगा? The launch speed with which cannonball have to be launch from the machine, अगर मैं उसको और बढ़ा दूं तो क्या होगा? ये एक दिमाग में थ्योरेटिकल सवाल था। इस थ्योरेटिकल सवाल का जवाब यहां पर आकर मिलता है बच्चों कि लगभग लगभग एक क्रिटिकल स्पीड है near by to the orbit of earth बच्चों, 8 किलोमीटर पर सेकेंड। मतलब अगर आपने यहां पर लगभग 8 किलोमीटर पर सेकेंड से इसको प्रोजेक्ट किया ना, तो ये वाला बॉल ऐसा जाएगा, ऐसा जाएगा और अब ये कहीं नहीं टकराएगा। It is actually in a free falling state बच्चों, ये इसका मोशन फ्री फॉल ही है। मोशन इसका फ्री फॉल है because all the time when it is moving in the circular motion, तो पूरे टाइम अर्थ के सेंटर की तरफ इसके ऊपर ग्रेविटेशनल force ऑफ अट्रैक्शन तो लग ही रहा है, लेकिन ये सरफेस के साथ टकराएगी नहीं, ये ऐसे घूमकर वापस यहीं आ जाएगी। और अगर यहां इसको कोई रोकने वाला नहीं है तो ये क्या करेगा, it keeps on moving like this, it keeps on moving like this, ये ऐसे मूव करता ही रहेगा बच्चों, ये ऐसे मूव क्या करेगा, करता ही रहेगा। So if you increase, if you increase the speed more than और equal to 8 kilometre per second, depending upon the height of mountain और the height from where you are launching the cannonball, तो बच्चों वो यहां पर कंप्लीट मूव करके वापस उसी लोकेशन पर आ जाता है। और जब उसे कोई रोकने वाला नहीं है तो इनर्शिया के चलते वो अपने आप कभी रुकेगा नहीं। It keeps on moving, keeps on moving, keeps on moving, right everybody, isn't it? बहुत बढ़िया मुस्कान, मुस्कान, ये प्रैक्टिकल ही तो हो रहा है। थ्योरेटिकल स्टेटमेंट्स को मतलब एक्चुअल में वहां जाकर नहीं परफॉर्म किया जहां जैसा आपको दिखाई दे रहा है, बट थ्योरेटिकल स्टेटमेंट्स को जिस तरह से प्रपोज्ड किया गया वो यहां पर एक्सपेरिमेंटल प्रूफ्स थे बच्चे, राइट एवरीबॉडी? बहुत बढ़िया। तो यहां पर क्या हुआ देखो जरा, तो जिस तरह से, जिस तरह से ये जो cannonball है बच्चों, जिस तरह से ये cannonball यहां पर इस अर्थ के आसपास घूमती रहेगी बच्चों, उसी तरह से, उसी तरह से अगर आप मून की बात करेंगे, आप कह रहे थे ना कि why moon is not falling and striking over the earth surface, तो ग्रेविटेशनल पुल यहां पर भी है। Moon is also attracted towards the earth with the force of gravitation, लेकिन वो क्या कर रहा है, it is revolving around the earth बच्चों, वो अर्थ के आजू बाजू रिवॉल्व कर रहा है। बॉडी कीप्स ऑन फॉलिंग, इसे हम बोलेंगे फ्री फॉल मोशन। लेकिन newton बाबा ने वही कहा कि हर फ्री फॉल का मतलब ये जरूरी नहीं है कि वो जमीन के साथ टकराए, वो अर्थ के साथ कोलाइड करे बच्चों। इसीलिए आपका जो मून है वो अर्थ के साथ कोलाइड नहीं करता है और यहां पर वो क्या करता है, एक यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में बच्चों, लगभग लगभग यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन में घूमता रहता है। और यहां पर जो रिस्पॉन्सिबल force होता है for this circular motion is acceleration due to gravity which is applied by किसने बच्चों, अर्थ ने अप्लाई किया हुआ है मून के ऊपर। इसी वजह से तो जो प्यारा सा सोलर सिस्टम है पूरा, सारे के सारे जो प्लैनेट्स हैं जो कि सन के अबाउट घूमते हैं, आपकी जो अर्थ है वो भी सन के अबाउट घूमती है, राइट। यहां पर अगर हम देखें तो वो क्या किया जा सकता है, इसको देखिएगा जरा, राइट। तो इसीलिए यहां पर क्या कर रहा है, हम ये देखते हैं कि sir there is no gravity, ऐसा नहीं है बच्चों। ये जो सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन है इसके लिए रिस्पॉन्सिबल कौन है, तो यहां पर आप बोलोगे sir there is F G. यहां पर अगर ये ब्लैक वाला जो ऑब्जेक्ट है ये मून है बच्चों, तो इस मून के ऊपर इस अर्थ का ग्रेविटेशनल पुल होगा एंड because of that ये यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन कर रहा है, हैविंग सर्टेन यहां पर सेंट्रीपिटल एक्सेलरेशन, राइट। और ये मोशन रिपीट होता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, कभी भी ये अर्थ के साथ कोलाइड करने वाला नहीं है बच्चों, राइट जी, क्लियर है, बहुत बढ़िया। मिली पूछ रही है कि sir why cannon is placed on the mountain. बच्चे अगर थोड़ी ऊपर हाइट पे नहीं रखेंगे how you can provide the horizontal velocity, क्योंकि अगर आपने वर्टिकली फेंका, अगर आपने इसको वर्टिकली फेंका ऐसे तो तो ऑब्वियसली बात है ये आकर वापस जमीन के साथ टकरा जाएगी। अगर आपने ऐसे फेंका वर्टिकली तो, तो ये आकर यहां पर टकराएगी। हाँ, एक कंडीशन है कि आप इसको एस्केप वेलोसिटी से फेंक दोगे तो फिर ये वापस नहीं आएगी, लेकिन अगर आपने वर्टिकली फेंका तो ये वापस आकर टकराएगी अर्थ सरफेस के साथ। लेकिन अगर आप इसको लॉन्च करते हो हॉरिजॉन्टल स्पीड के साथ, तो हॉरिजॉन्टल स्पीड से लॉन्च करने के लिए you require certain height बच्चे। That is why we kept cannonball over a certain height, और वो हाइट आप यहां पर माउंटेन का एग्जांपल ले सकते हैं, राइट। क्लियर है बच्चों? बॉल स्ट्रेट जाना चाहिए था, ये भी newton का एक एक्सपेरिमेंटल थॉट था कि यार मेरा जो खुद का लॉ है, newton का जो खुद का लॉ था वो था कि भाई अगर कोई भी ऑब्जेक्ट मोशन में है तो it keeps in the uniform motion बच्चों, अगर कोई force नहीं है तो। अगर मैं अर्थ पर रखकर कैनन को बहुत हाइट से हॉरिजॉन्टली फेंकता हूं तो वो स्ट्रेट जाना चाहिए था, लेकिन जब उसने घर पर, मैंने खुद आपको भी करके बताया कि अगर मैं सेंटर टेबल पर बॉल को धीरे, थोड़ी जोर से और बहुत ज्यादा जोर से धक्का देता हूं तो बॉल यहां पर जितना ज्यादा force से धक्का दोगे उतना ज्यादा आगे जाकर गिरेगा, राइट। और फिर यहां से Newton's Cannonball की थ्योरी का जन्म होता है बच्चों, जो आज हमने यहां पर चर्चा किया, right. So everything that falls down does not necessarily hit the earth surface, यही आपको बताया है। जैसे यहां पर किलो विजुअलाइजेशन में आपको दिखाया कि one stone is falling in the downward direction, वो अर्थ के सरफेस के साथ इसलिए टकरा रहा है क्योंकि उसे वर्टिकली फेंका गया। अगर वो हॉरिजॉन्टली थ्रो किया होता, and if we have thrown this stone with a speed more than और इक्वल टू 8 किलोमीटर पर सेकेंड, तो फिर ये भी round and round, round and round, round and round चक्कर काटता रहता बच्चों, राइट। एवरीबॉडी क्लियर है? बहुत बढ़िया। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। तो जैसा आपने मून का मोशन देखा बच्चों, right around the surface of the earth, similar to that जो आपके सैटेलाइट्स होते हैं, जो जैसे आप घर पे सर्च करते हैं ना, आज मुझे पिज्जा खाना है, डोमिनोज कहाँ है, search for the Domino's right near Bengaluru city, search for the Domino's near Indore city. तो ये जब तुम सर्च करते हो और वो प्यारी सी इंफॉर्मेशन फटाक से आपको गूगल दे देता है, ये सब कहां से आता है बच्चों? तो ये सारा डेटा आपको सैटेलाइट्स प्रोवाइड करती हैं और ये सारी की सारी सैटेलाइट्स यहां पर पूरे अर्थ के सरफेस को कवर करके रखती है। तो वो सैटेलाइट्स भी क्या कर रही है बच्चों, इसी तरह के फ्री फॉल मोशन को क्या कर रही है, गवर्न कर रही है। और ये भी वन ऑफ द एग्जाम्पल है न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन का, जो कि यूनिवर्सल लॉ है। इतना सब बताने के बाद में दुनिया ने कहा कि बात तो सही है आपकी, न्यूटन्स का जो आपका लॉ है वो यूनिवर्सल लॉ है, मान गए हम आपकी बात। वो केवल छोटे ऑब्जेक्ट्स के लिए, हम जिन्हें देख पाते हैं लेबोरेटरी में, केवल उन पर ही एप्लीकेबल नहीं है, वो हर तरह के ऑब्जेक्ट्स के लिए एप्लीकेबल है। Even if we are talking about the galaxy, तो वो भी वहां पर इक्वली होल्ड करता है न्यूटन्स लॉ ऑफ ग्रेविटेशन को। ऐसा ही यहां पर अगर आप देख सकते हैं बच्चों, तो हम जानते हैं कि जो आपकी अर्थ है, earth is also revolving around the sun, ठीक है, और कीप्स ऑन रिवॉल्विंग। आपको पता है कि जब एक चक्कर पूरा करती है तो 365 दिन हो जाते हैं बच्चों, है ना। तो इसीलिए तो आपको यहां पर सर्दी के दिन, ठंडी के दिन, बारिश के दिन ये पता चलते हैं, राइट। सो 365 दिनों का एक चक्कर होता है और ये ऐसे सन के अराउंड घूमती रहती है। अकेली अर्थ नहीं, अगर आप यहां पर पूरे सोलर सिस्टम की बात करेंगे बच्चों, तो यहां पर जो अभी हमने पढ़ा, राइट, तो ये सारे के सारे प्लेनेट्स क्या कर रहे हैं, they are revolving around particular, यहां पर सन को सेंटर में अज्यूम किया हुआ है बच्चों, and each and every planet is revolving around the sun. और जब ये रिवॉल्व कर रहे हैं तो newton ने कहा कि फिर मेरी cannonball की थ्योरी परफेक्टली सेटिस्फाइड होती है, और इसलिए यहां पर आपका जो मून है वो अर्थ के साथ आकर टकराएगा नहीं, जो आपकी अर्थ है वो सन के साथ जाकर टकराएगी नहीं, right, because they are moving with a certain orbital speed in a settled orbit बच्चों।
वो ऑर्बिट कैसा है? सेटल्ड ऑर्बिट है, मतलब उस ऑर्बिट की रेडियस बढ़ेगी घटेगी नहीं। That orbit is known as settled orbit. और सारे के सारे प्लैनेट्स, cannonball और जो भी कोई ऑब्जेक्ट जिसको हम 8 किलोमीटर पर सेकंड की रफ्तार से हॉरिजॉन्टली थ्रो करेंगे, that will settle किसमें बच्चों? इन द पर्टिकुलर ऑर्बिट, जिसको हम बोलेंगे सेटल्ड ऑर्बिट। तो इसलिए आपका मून अर्थ के साथ आकर नहीं टकराता। यह था Newton's cannonball थ्योरी बच्चों। I hope आप लोगों को मजा आया होगा। I hope आप लोगों को एक नया पर्सपेक्टिव मिला है physics को देखने का, physics को सीखने का। इसीलिए मैंने ये सीरीज स्टार्ट करी है बच्चों, experimental physics, क्योंकि इस ये सारी चीजें जानने से, सीखने से, राइट, क्या होता है जो हमारे सिलेबस में है, हमारे भारत में कई सारी चीजें ऐसी हो जाती बच्चों कि हम मोर और less we are only focused about the syllabus, केवल सिलेबस की चीजों को पढ़ने और जानने में इंटरेस्टेड रहते हैं, उसके बाहर की थोड़ी भी चीज हो जाए हम कभी इंटरेस्ट नहीं शो करते, और शायद यही हमारा वीक पॉइंट रह जाता है। I want all of you कि आपका कोई भी वीक पॉइंट नहीं रहे। That is why experimental physics, एक नया पर्सपेक्टिव होगा लर्निंग का, एक नया तरीका होगा सीखने का, तो यही तरीका यहां पर है बच्चों। So will keeps on doing such things बच्चों, ऐसे हम करते रहेंगे, करते रहेंगे, करते रहेंगे, ऐसे आगे बढ़ते रहेंगे। टेलीग्राम का चैनल है बच्चों आपके सामने, tinyurl dot com slash Unacademy chat, और जितने लेक्चर्स मैंने अभी तक लिए हैं tinyurl dot com slash NEET mobile पर अवेलेबल हैं, आप अपने फोन के ब्राउजर में एंटर करके देख सकते हैं। अगर आप चाहते हैं भाई इसी तरह से एक से बढ़कर एक किलो विजुअलाइजेशंस के साथ पढ़ना और कंट्री के लेजेंड्स के साथ सीखना लाइव, जिनसे पढ़ने के लिए आप अपना घर बार छोड़कर कोटा और दिल्ली जैसे शहरों में जाया करते थे, अब जाने की जरूरत नहीं है। Unacademy which is unbeatable, unbelievable, unstoppable बच्चों, उन्होंने लेजेंड्स की लाइव क्लासेस को टेक्नोलॉजी की मदद से एक प्लेटफॉर्म पर एक जगह आपके लिए कर दिया गया है, राइट। आपको कहीं अपना घर छोड़कर जाने की जरूरत नहीं है, घर बैठे पढ़िए आप। You can interact with the educator. Live polls and leader boards का बेनिफिट है बच्चों, साथ ही साथ आपको टेस्ट सीरीज एंड एनालिसिस का एक जबरदस्त बेनिफिट मिलता है। लाइव डाउट क्लियरिंग सेशंस का भी एक फायदा है बच्चों, अनलिमिटेड एक्सेस आपको यहां पर मिल जाता है। तो आप देख पा रहे हैं यहां पर अनलिमिटेड एक्सेस, जो कि सबसे प्यारा, सबसे बेहतर, सबसे जबरदस्त है, राइट। सो आप मुझे बताइएगा कि आपको experimental physics का ये, अ, जो सीरीज है ये कैसा लग रहा है, और अगर आपको आनंद आ रहा है तो आप जो है अपना प्यार, अपनी मोहब्बत जरूर दिखाएं और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर करें बच्चों। Unacademy का लर्निंग है, फटाफट से इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद में go to the plus section, plus पर जाने के बाद में select NEET category and then get subscription. उसके बाद मल्टीपल ऑप्शंस यहां पर आएंगे। I would like to recommend you, जितना लॉन्गर ड्यूरेशन आप सेलेक्ट करोगे उतना ज्यादा बेनिफिशियल होगा। यहां पर एक ऑप्शन होता है बच्चों कोड का, तो जब भी आप सब्सक्रिप्शन ले कोड का ध्यान रखें, एक फैसला आपकी जिंदगी बदल सकता है। कोड है बच्चों एम एस लाइव, इसको अप्लाई कर दोगे you will be able to get 10% discount, और अप्लाई करने से आपको कई सारे अदर बेनिफिट्स मिल जाएंगे, जैसे कि मेरे हैंड रिटन नोट्स मैं बच्चों को प्रोवाइड करता हूं यदि आप प्लस पर हैं बच्चों। राइट एवरीबॉडी, मजा आया, बहुत अच्छा था, मुझे भी बहुत मजा आया, बहुत आनंद आया, राइट। इससे थोड़ा सा हमारा साइंटिफिक दिमाग खुलकर सामने आता है बच्चों, राइट। स्पेशल क्लासेस आप फ्री ऑफ कॉस्ट देख सकते हैं बच्चों, और स्पेशल क्लासेस देखने के लिए भी आपको Unacademy का लर्निंग ऐप इंस्टॉल कर लेना चाहिए। सो फटाफट से अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो hit the subscribe button right now right away, और साथ ही साथ घंटी जरूर बजा दो ताकि नोटिफिकेशन मिस ना हो और इस अमेजिंग टीम से पढ़ने का चांस आप ना गंवाएं बच्चों। राइट जी, अब यहां पर एक बार जाते जाते फिर से आपसे बात कर लूं तो कोड के बारे में बच्चों, जब आप Unacademy का सब्सक्रिप्शन लेंगे, एमएस लाइव आपके प्यारे माही भैया का ये कोड है, physics केमिस्ट्री एंड बायोलॉजी सारा सब कुछ आपको मिल जाएगा। अगर मार्केट में आपको ये क्वालिटी इससे कम दामों में मिल रही है आप जा सकते हैं बच्चों, लेकिन अगर आपको इसका 5 गुना 10 गुना देना पड़ रहा है तो फिर आप क्वालिटी को लेने में यहां पर विचार बिल्कुल मत करिएगा। ऑलराइट एवरीबॉडी, मजा आया आप सभी लोगों को, मुझे भी बेहद मजा आया। तो चलिए आप लोगों से फिर से एक बार मुलाकात होगी सीधे आधे घंटे के बाद, जिसमें हम डीपीपी का डिस्कशन करेंगे, Newton's laws of motion का बच्चों, डीपीपी नंबर 1। बहुत अमेजिंग सवालों के साथ शुरुआत होगी कहानी, और फिर उसके बाद सिलसिले इतने काम तो चलता रहेगा बच्चों, 4 बजे से लगाकर रात के 10 बजे तक कॉन्टिन्यूअस हमारी पूरी टीम आपके लिए लगी रहेगी, बनी रहेगी। राइट जी, चलिए, so till then love you all, all the very best, thank you so much, thank you so much Jagannath, Soham, Ruchi, Madhavi, Salim, Rafia, right, आप सभी लोगों ने प्यार दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका प्यार, आपकी मोहब्बत कमेंट सेक्शन में दिखती रहे, वीडियो को शेयर करते रहना। टिल।